पाँच अगस्त को Jammu & Kashmir में एक बहुत बड़ा भूकंप आया, जिस भूकंप ने न सिर्फ Jammu & Kashmir से धारा 370 और 35 को ख़त्म कर दिया, बल्कि Jammu & Kashmir जो एक खुसूसी रियासत का दर्जा रखती थी उसे यूनियन टेरिटरी में तब्दील कर दिया। और जब भी किसी इलाके में किसी जगह पर भूकंप आता है तो भूकंप के आने के बाद हल्के झटके आते रहते हैं, जिन्हें aftershocks कहते हैं। ठीक उसी तरह इस बड़े भूकंप के बाद Jammu & Kashmir में aftershocks आते रहे, कभी डोमिसाइल के रूप में, कभी किसी और रूप में। और हाल ही में जो आफ्टर शॉक Jammu & Kashmir में कैट यानी सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के रूप में आया, भले ही उसे Jammu & Kashmir के नागरिक एक मामूली झटका समझते हों, उसे वकला बरादरी से जुड़ा हुआ एक मामला समझता हूँ, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इस झटके की शिद्दत का एहसास Jammu & Kashmir के नागरिकों को ज़रूर होगा, खास करके यहाँ के एम्प्लॉयज़ को। आज हम इसी मौजू पर फ्रॉम EDITOR'S DESK की इस एपिसोड में गुफ्तगू करेंगे। मेरा नाम शेख नासिर है। आज अपनी बात रखने से पहले मैं एक मरतबा फिर आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ। ये कहानी एक कपल की है जो एक बच्चे को लेकर के एक रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर बैठे ट्रेन का इंतज़ार कर रहे थे। इतने में एक खिलौने वाला वहाँ से गुजरता है तो बच्चे ने खिलौना खरीदने की ज़िद की। बाप ने बच्चे को खिलौना लेकर के दिया और वो बच्चा उस खिलौने के साथ खेलता रहा। थोड़ी देर में एक और खिलौने वाला उस जगह से गुजरता है जिसके पास उससे महंगे खिलौने बेचने के लिए थे। बच्चे ने ये पुराना खिलौना उठाकर अपने बाप की गोद में फेंक दिया और ज़िद करने लगा कि उसे अब नया खिलौना चाहिए। बाप ने उसे खिलौना नहीं दिया तो बच्चे ने बहुत ज़िद की और रोने लगा। वहाँ साथ में एक बेंच पर एक बाबा जी बैठे हुए थे जो ये सब कुछ देख रहे थे। उस बाबा जी ने इस शख्स से पूछा कि क्या बात हुई, तो उसने बताया कि बच्चे को खिलौना लेकर के दिया था, लेकिन अब ये ज़िद कर रहा है कि इसे एक और खिलौना चाहिए। तो उस बाबा जी ने उस आदमी से कहा कि ये जो खिलौना आपके पास है ये आप मुझे दे जाइए। उस शख्स ने वो खिलौना बाबा जी को दे दिया और बच्चे ने जब ये देखा कि उसके पास जो खिलौना पहले से था उसे भी किसी और को दिया गया, तो उसने नया खिलौना खरीदने की ज़िद छोड़ दी और अपना वो पुराना खिलौना ही वापस मांगने लगा। कुछ देर बच्चे ने रोना धोना शुरू कर दिया। इतने में बाबा जी ने वापस वो खिलौना उस बच्चे को दे करके ये कहा कि अगर आपने दोबारा ज़िद की तो मैं फिर से तुम्हारा ये खिलौना तुमसे छीन लूँगा।
इतने में ट्रेन आ गई और वो बच्चा खुशी खुशी अपने खिलौने के साथ अपने पेरेंट्स के उस ट्रेन में बैठ करके चला गया। चलिए अब बात करते हैं आज के टॉपिक की। Jammu & Kashmir के मसले को लेकर के हर मरकज़ी सरकार का एक अलग तरीक़ेकार रहा है। कांग्रेस की स्ट्रेटजी मसले कश्मीर के लिए मुख्तलिफ थी, वहीं गैर कांग्रेसी सरकारों ने इस मसले के लिए एक अलग तरीक़ेकार अपनाया हुआ था। और अगर बीजेपी की भी बात करें तो अटल बिहारी वाजपेयी की सरबराही वाली सरकार भी मसले कश्मीर को एक अलग तरीके से डील कर रही थी। लेकिन अगर मौजूदा सरकार की बात करें तो मौजूदा सरकार की जो स्ट्रेटजी है वो बिल्कुल प्लेटफार्म पर बैठे हुए इस बाबा जी की तरह है। माना कि बीजेपी के मैनिफेस्टो में ये बात ज़रूर थी कि वो Jammu & Kashmir से धारा 370 को ख़त्म करना चाहती है और इस मैनिफेस्टो, इस कमिटमेंट को लेकर के बहुत सारे लोग उसे वोट भी करते थे। लेकिन 5 अगस्त को न सिर्फ Jammu & Kashmir से धारा 370 को ख़त्म कर दिया गया, बल्कि Jammu & Kashmir जो एक स्पेशल स्टेट थी उसका स्टेटहुड ख़त्म करके इसे यूनियन टेरिटरी में तब्दील कर दिया गया। और ये न सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के उन वोटर्स और सपोर्टर्स के लिए एक सरप्राइज़ था, बल्कि पार्टी के जो वरिष्ठ नेता हैं, जो पार्लियामेंटेरियन हैं, जो विधायक हैं, उनके लिए भी एक बहुत बड़ा झटका था। किसी ने ये तसव्वुर भी नहीं किया था कि इतना बड़ा फैसला Jammu & Kashmir के हवाले से ये पार्टी लेने वाली है। बहरहाल जो 5 अगस्त को हुआ वो एक सच्चाई है और सब उसे जानते हैं। Jammu & Kashmir के नागरिक ही नहीं, पूरे मुल्क के लोग भी उसे जानते हैं। एक बहुत बड़ा भूकंप आया, जिस भूकंप में न सिर्फ 370 और 35 से ख़त्म हुआ, बल्कि उस भूकंप ने Jammu & Kashmir रियासत की शक्ल को ही तब्दील कर दिया। और जब भी कभी भूकंप आता है उसके बाद तो छोटे छोटे झटके आते रहते हैं। तो बहुत सारे झटके Jammu & Kashmir में आ चुके हैं और बहुत सारे अभी आने बाकी हैं। हाल ही में डोमिसाइल लॉ जब Jammu & Kashmir में लाया गया तो उसमें कुछ इस तरह की बातें थी जो यहाँ के नौजवानों को, यहाँ के लोगों को मंजूर नहीं थी। उसमें यह कहा गया था कि जो छोटी नौकरियाँ हैं, जो फोर्थ क्लास या छोटे मुलाजमों की असामियाँ हैं, उसके लिए Jammu & Kashmir का डोमिसाइल सर्टिफिकेट जिन लोगों के पास होगा वही एलिजिबल होंगे, जबकि उससे ऊपर वाली जितनी भी असामियाँ होंगे उसमें पूरे मुल्क के लोग उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन Jammu & Kashmir के लोगों ने जब एतराज़ शुरू कर दिया तो कुछ ही घंटों के बाद उस एक्ट में तरमीम की गई। उसमें यह कहा गया कि Jammu & Kashmir में जितनी भी असामियाँ होंगी उन सब के लिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट जिन लोगों के पास होगा वही एलिजिबल है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट यहाँ के सिर्फ मुस्तकिल बाशिंदों को नहीं मिलेगा, बल्कि जो लोग यहाँ पंद्रह साल से ज़्यादा अरसा से रह रहे हैं उनको मिलेगा। उसमें बहुत सारी कैटेगरी, उस पर हम पहले बात कर चुके हैं। अगर पहले ही मरकज़ी सरकार इस तरह का कानून लेकर आती तो यकीनन उसके खिलाफ भी आवाज़ें उठनी शुरू हो जाती। लेकिन मरकज़ी सरकार ने पहले थोड़ा सा हार्श कानून लाया, ताकि लोग उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं और वो उसमें थोड़ी बहुत नरमी करके उसे और ज़्यादा बेहतर तरीके में लोगों के सामने रख सकें। यानी कि बिल्कुल उसी तरीके से कि अगर एक आप, आप महंगे खिलौने की फरमाइश कर रहे हैं तो जो आपके पास है पहले वो छीना जाएगा और अगर आप उसको वापस लेने के लिए स्ट्रगल करेंगे तो वो आपको वापस थमाया जाएगा ताकि आप उससे ज़्यादा लेने या मांगने की तवक्को न कर सको। अब हाल ही में जो एक झटका Jammu Kashmir में जो आफ्टर शॉक कैट के रूप में आया है, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के रूप में आया है, आजकल इस पर चारों तरफ से चर्चा हो रही है। उनतीस अप्रैल देर रात गए मरकजी सरकार की तरफ से एक ऑर्डर जारी होता है जिसमें ये कहा जाता है कि Jammu Kashmir में जो भी रिक्रूटमेंट और सर्विस के मामलात हैं उनकी जुरिडिक्शन अब चंडीगढ़ कैट बेंच के दायरे में आती है। जी हाँ, ये तो एक्सपेक्टेड बात थी, ये तो जाहिर सी बात है कि पहले जो सेंट्रल गवर्नमेंट के मुलाजमीन Jammu Kashmir में थे उनके लिए CAT Chandigarh उनकी जुरिडिक्शन थी, उनके सर्विस और रिक्रूटमेंट मामला जो भी थे वो चंडीगढ़ कैट के हदूद में आते थे। सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी मामलात हैं वो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल सुनती है और स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के जितने भी सर्विस और रिक्रूटमेंट के रिलेटेड मामलात होते हैं वो उस रियासत की हाई कोर्ट सुना करती है। क्योंकि Jammu Kashmir एक स्टेट थी इसलिए यहाँ के स्टेट एम्प्लॉयज़ के जितने भी सर्विस और रिक्रूटमेंट रिलेटेड जो मैटर्स थे वो यहाँ की हाई कोर्ट सुना करती थी और यहाँ जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ थे उनके मामलात CAT Chandigarh सुना करती थी और CAT Chandigarh का एक बेंच रोटेशन बेसिस पर Jammu में भी आता रहा। कैट बेसिकली है क्या? सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के रिक्रूटमेंट सर्विस रिलेटेड मामलात हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ के रिलेटेड मामलात हैं, वो सुनने का जो है वो जुरिडिक्शन रखती है। सन इसका कैट का जो परमानेंट बेंच है जिसको हेडक्वार्टर हम कहेंगे वो नई दिल्ली में है और चंडीगढ़ में इसका एक बेंच है जिसके जिसकी जुरिडिक्शन में पंजाब, हरियाणा, हिमाचल और Jammu Kashmir स्टेट्स के अलावा यूनियन टेरिटरी चंडीगढ़ भी आती है। अभी भी पंजाब, हरियाणा, हिमाचल के सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ के मामलात चंडीगढ़ कैट में ही सुने जा रहे हैं और ठीक उसी तरीके से Jammu Kashmir के जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के मुलाजमीन थे उनके मामलात भी चंडीगढ़ कैट में सुने जाते थे। लेकिन अब चूंकि Jammu Kashmir एक स्टेट नहीं रही, ये एक यूनियन टेरिटरी बनी और यहाँ के जितने भी एम्प्लॉयज़ थे, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट के साथ जुड़े हुए थे या सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ थे, अब सबको सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ही तसव्वुर किया जाएगा। इस तरीके से उनके जितने भी मामलात सर्विस और रिक्रूटमेंट को रिलेटेड होंगे, वो सारे के सारे CAT Chandigarh अब सुना करेगी। जैसे ही ये आर्डर इशू हुआ तो अवामी हलकों में खसूसन तौर वकला बरादरी में एक तशवीश पैदा हो गई और उसके ख़िलाफ़ लोगों ने आवाज़ उठानी शुरू कर दी। लोगों ने ये कहा कि अब छोटे से मामले के लिए भी हमको चंडीगढ़ जाना पड़ेगा, जो कि यहाँ के लोगों के साथ एक बहुत बड़ा मजाक है, एक बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। लेकिन फ़ौरन ही जो इस वक्त हमारी रियासत जम्मू कश्मीर के एक बहुत बड़े पॉलिटिकल हैवी वेट हैं, जो पीएमओ में मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, उन्होंने इसकी क्लैरिफिकेशन दी। बल्कि मैं ये कहूँगा उन्होंने एक एश्योरेंस दी। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर के मुलाजमीन को चंडीगढ़ अपने मामलात के निपटारे के लिए नहीं जाना पड़ेगा, बल्कि जम्मू में और श्रीनगर में कैट के परमानेंट बेंचेस कायम किए जाएंगे। ये एक एश्योरेंस है। हालांकि इसको लेकर के अभी सरकार ने कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, कोई ऐलान नहीं किया है। ये एक मिनिस्टर की तरफ से एक एश्योरेंस है। अगर मान लेते हैं ये एश्योरेंस सही साबित होती है, तब भी ये देखा जाए कि क्या ये जो मरकज़ी सरकार का फ़ैसला है ये लोगों के हित में है, क्या ये यहाँ के लोगों ख़ास करके सरकारी मुलाजमीन के हित में है। तो आइए इस पर हम थोड़ी सी नज़र डालते हैं। जैसा कि मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि CAT Chandigarh की जुरिडिक्शन में हिमाचल, हरियाणा और पंजाब के सेंट्रल गवर्नमेंट के मुलाजमीन आज भी आते हैं, लेकिन उसके अलावा चंडीगढ़ यूटी के सारे मुलाजमीन, चूँकि चंडीगढ़ एक यूटी है इसलिए वहाँ के सारे मुलाजमीन सेंट्रल गवर्नमेंट के मुलाजमीन हैं, वो इसके दायरे में आते हैं। अब जम्मू कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी बन गई है। जम्मू कश्मीर के जितने सारे मुलाजमीन हैं उनके सर्विस और रिक्रूटमेंट मामलात CAT Chandigarh के दायरे हदूद में आते हैं। जम्मू कश्मीर चंडीगढ़ की तरह एक छोटा सा शहर तो नहीं है, बल्कि जम्मू कश्मीर एक बहुत बड़ी रियासत है और यहाँ बहुत ज़्यादा मुलाजमीन की तादाद है। अगर हम सिर्फ एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड यूथ की बात करें, क्योंकि वो भी अक्सर नौकरियां न मिलने या इस तरह के मामलात को लेकर के हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते थे, 25 लाख के करीब हमारी रियासत जम्मू कश्मीर, जो यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर के अंदर एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड यूथ है। उसके अलावा साढ़े चार लाख के करीब यहाँ सरकारी मुलाजमीन हैं और डेढ़ लाख के करीब पेंशनर्स हैं। इसके अलावा यहाँ बहुत सारी तादाद आंगनवाड़ी वर्कर्स की हैं, डेली वेजर्स की हैं, एस पी ओज़ की हैं, रहबर तालीम जो टीचर्स हैं उनकी है। तो कुल मिलाकर के ये बहुत बड़ी संख्या में यहाँ सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स हैं, जिनके सारे के सारे मामला अब एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल ही सुना करेगी। अगर इस वक्त जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में देखें तो 30 से चालीस हज़ार तक के मामले अभी पेंडिंग पड़े हुए हैं।
और ये तीस से चालीस हज़ार जो सर्विस और रिक्रूटमेंट को लेकर के मैटर्स हाई कोर्ट में पेंडिंग है, इन मामलात में ताख़ीर हो रही थी। इसलिए जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट ने मज़ीद जजों की जो तकर्री की, हाल ही में कुछ जजेस की और तकर्री हुई ताकि इन मामलात को जल्द से जल्द जो है वो निपटाया जा सके। अब सवाल ये पैदा होता है कि मान लेते हैं कि चंडीगढ़ में नहीं बल्कि जम्मू में एक बेंच कायम किया जाएगा, तो जहां हाई कोर्ट, मुकम्मल एक हाई कोर्ट कश्मीर में भी जम्मू में भी काफ़ी अच्छी तादाद में जजेस तीस से चालीस हज़ार मुकदमों का निपटारा, जल्द निपटारा करने में उन्हें दिक्कत पेश आ रही थी, तो क्या एक बेंच तीस से चालीस हज़ार मामलों का निपटारा करने में जो है इससे ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहेगा? और आए दिन इन मामलात में इजाफ़ा होता ही रहना है, सरकारी मुलाजमीन की तादाद में इजाफ़ा होना है, एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड यूथ की तादाद में इजाफ़ा होना है, तो आने वाले वक्त में ये तादाद कई गुना बढ़ सकती है। तो क्या ऐसे में एक बेंच ये सारे मामलात हल करने की क्षमता रखता है? जहाँ हाई कोर्ट के इतने सारे जजेस के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था, इतने सारे मामलात को हल करना एक चैलेंज था, वहीं अब एक बेंच अगर मान भी लेते हैं कि जो मरकज़ी सरकार की एश्योरेंस अगर उसे दुरुस्त भी मान लेते हैं, तो तब भी ये दिक्कतों के का एक नया जो है वो चैप्टर शुरू हो जाएगा। जहां गुरेज, तंगडार, मड़वा, वाड़वन, दचन या पाडर के किसी मुलाजिम को कोई भी उसके साथ कोई इनजस्टिस हुआ हो, उसकी कोई प्रीमेच्योर ट्रांसफ़र हुई हो या रिक्रूटमेंट के मामले में उन कोई नाइंसाफ़ी हुई हो, वो फ़ौरन जम्मू जा कर के अदालत का दरवाज़ा खटखटाता था, श्रीनगर जा कर के हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाता था और इंसाफ की जो है वहाँ अपील करता था। अब अगर उसे अपने इस इंसाफ के लिए चंडीगढ़ जाना पड़े या उसे जम्मू में कैट के एक बेंच के पास जाना पड़े, तो जाहिर सी बात है कि उसके लिए काफ़ी मुश्किल होगा, क्योंकि वहाँ ऑलरेडी इतने सारे मुकदमात इल्तवा में पड़े होंगे कि शायद उसे इंसाफ मिलने में काफ़ी वक्त लग सकता है। ऐसे में मरकज़ी सरकार का यह फैसला, चाहे चंडीगढ़ में कैट का परमानेंट जो बेंच है उसको लेकर के है, जम्मू में कोई एडिशनल बेंच जो है वो कायम करने की बात हो, दोनों सूरतों में ये आने वाले वक्त में लोगों को इस बात का एहसास होगा कि ये इस झटके की शिद्दत जो है वो बहुत ज़्यादा है, ख़ास करके सरकारी मुलाजमीन को। वही अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के जो एस पी ओज़, आंगनवाड़ी वर्कर्स या डेली वेजर्स की बात करें, तो उनके लिए तो ये नामुमकिन सी बात होगी कि वो एक छोटे से मसले के लिए कैट का दरवाज़ा खटखटा सकें। अब सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि अगर इस तरह का कोई फैसला आया है तो क्या इसके ख़िलाफ़ आवाज़ें उठ पाएंगी? क्या इसके ख़िलाफ़ लोग या ख़ास करके बार एसोसिएशंस कोई agitation शुरू करेंगी? तो लगता तो ये है कि Jammu Bar Association, चूँकि इस वक्त Jammu Bar Association की जो तस्वीर है वो माजी की तरह नहीं है, वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। Jammu Bar Association एक बहुत बड़ी स्ट्रॉन्ग एसोसिएशन हुआ करती थी। माजी की अगर हम बात करें तो बहुत सारी सक्सेसफुल एजिटेशन इस बार ने चलाई हैं, चाहे वो दरबार मूव को लेकर थी, चाहे वो एमबीबीएस इंजीनियरिंग की लिस्ट को लेकर थी, या वो अमरनाथ लैंड को लेकर थी। Jammu Bar Association हमेशा से जम्मू सूबे में एक बहुत बड़ी फोर्स मानी जाती थी। लेकिन आज के वक्त में Jammu Bar Association के 80 फ़ीसद वकला उनकी एफिलिएशन भारतीय जनता पार्टी के साथ है, इसलिए अब उनकी ज़बान भी खामोश है। किसी भी ऐसे फैसले के ख़िलाफ़ वो agitate करने से पहले सौ बार सोचते हैं और अपनी पॉलिटिकल एफिलिएशन को मद्देनज़र रखते हुए वो हमेशा चुप्पी साधते हैं। हाल ही में हमने देखा कि रजिस्ट्रेशन एक्ट में जो तब्दीली लाई, जो जुडिशल ऑफिसर से रजिस्ट्रेशन का काम लेकर रेवेन्यू ऑफिसर्स के हवाले किया गया, उसमें Jammu Bar Association ने agitate शुरू तो ज़रूर की थी, लेकिन उसे किसी लॉजिकल एंड तक नहीं पहुंचा सके। और आज जब एक बड़ा फैसला CAT के रूप में आ, सामने आया है तो Jammu Bar Association भी एक डिवाइडेड हाउस नज़र आ रहा है। कुछ लोग इस फैसले की सराहना करते हैं, शायद वो ये भी अपनी जगह तस्लीम करते होंगे कि ये उनके हित में नहीं है, लेकिन सियासी मजबूरी के चलते वो इस फैसले का welcome करते हैं। वहीं कुछ लोग इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना शुरू कर गए हैं। ऐसे में ये लगता है कि शायद Jammu Bar Association इस मसले को लेकर के कोई ज़्यादा बड़ा रोल प्ले नहीं कर सकती। और अगर हम श्रीनगर बार एसोसिएशन की तरफ नज़र डालें तो श्रीनगर बार एसोसिएशन पहले ही एक बहुत बड़े दबाव में है, उनके बहुत सारे वकला नज़रबंद हैं, उन कुछ के ख़िलाफ़ जो है वो केसेस रजिस्टर हुए हैं। तो ऐसे में ये लगता है कि श्रीनगर बार एसोसिएशन भी अगर चाहे भी तब भी वो इतने असरअंदाज तरीके से इस मामले को लेकर के शायद कोई बड़ा agitate शुरू नहीं कर सकती। तो कुल मिलाकर के यही सामने लग रहा है कि ये जो फैसला मरकज़ी सरकार ने हाल ही में CAT के रूप में जो है किया है, ये इसे वकला और यहाँ की आवाम जो गुज़श्ता दिनों मरकज़ी सरकार की तरफ से किए गए फैसलों की तरह इसे भी सरखम तस्लीम करेंगे। लेकिन आने वाले वक्त में यहाँ के लोगों के लिए, ख़ुसूसन सरकारी मुलाजमीन के लिए ये एक बहुत बड़ी दिक्कत की वजह बन सकती है। आज का एपिसोड देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे गुजारिश ज़रूर करूँगा कि आप हमारा फेसबुक पेज लाइक करें और हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी कभी हम कोई वीडियो अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। बहुत बहुत शुक्रिया।